दोस्तों शड़ी मूड में आपका स्वागत है बिहार एक साइज कुंस्टेवल की नई भरती आया है फॉर्म अपलाई भी सुरू हो चुका है फॉर्म अपलाई करने से पहले इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपकी जो उमिदवारी है वो रद ना हो पाए उमिदवारी एक सवधानी रखनी चाहिए आप लोगों को हजारों अभियारती क्या गलती करते थे फॉर्म भरते समय जो आप गलती नहीं किजिएगा इस वीडियो में सभी जनकारी आपको मिलने वाला है आपके उफिसल नोटिस में ये सभी जनकारी दिया हुआ है चलिए सबसे पहले मैं ये महतपूर्ण निर्देश दिहान पुर्व के देख लीजिए ये आपका फिसल नोटिफिकेशन है और उसी के पॉइंट नंबर सोला में आईएगा तो दिखे दिया हुआ है कि ओनलाइन अवेदन पत्र भरने के लिए अवसक निर्देश में क्या दिया हुआ है कि ओनला अब यहां पर ये महतपूर्ण है कि यदि कोई सुचना जूटी या गलत पाई जाएगी तो आवेदन पत्र को रद करने के साथ साथ अवसक कानूनी करवाई की जाएगी ये साफ साफ यहां पर लिखा हुआ है अब ये रद आपको आवेदन पत्रता जो रद हो सकता है या नहीं अच्छे से भरे रहते हैं एक्जाम होने के बाद भी बहुत लोगों का उमिदवारी रद करन किया जाता है में इसकी डोकुमेंट फिर्फिकेशन के समय भी दिखिएगा या फिसकल के समय भी तो यहां पर देख सकते हैं साफ सब इस बारे में लिख भी दिया गया है कि परमाण पत्र को मिलान के समय यदि इनमें से कोई भी भींता पाई जाती है तो अभिवार्थी के उमिदवारी रद कर दी जाएगी तो अभिवार्थी के उमिदवारी एक्जाम से पहले भी रद की जा सकती है और एक्जाम के बाद भी रद की जा सकती है तो फोम भरते स पुछिए गारन आपको बिना रद्धी करण कि जा सकती है लेकिन फिजिकल के बाद वाला जो उमिदवारी रद्धी करण किया जाता है यानि फिजिकल पेमेंट विरैफिकेशन के समय यह आपको दुखिएगा फैनल मेटल लिस्त जारी नहीं होने में आपका नушка नमबर अच्छम लीज्र की कि अफीर यंकरी नहीं डिया जाता है सब को एक साथ मिलाकर जनकारी दिया जाता है तो आप आटी लगा कर उसकी जनकारी ले सकते हैं जो भी मैं बता रहा हूं इसे ध्यान पुर्वक देखिएगा पहला नंबर तो यह गलती नहीं करना है और यहां पर आपको कभी भी रिजिस्टेशन या फॉम भरते समय अपना नाम अपने पिता का नाम अपने माता जी का नाम अपका जो पता है अपका जो पीन कोड है गाओं यह सब आपको अच्छे से भरना होगा इस बात को धियान अमरेखिए कि इ फोटो यह साक्षर अप्लोड नहीं किया है या किसी अनव्यक्ति के फोटो हस्ताक्षर अप्लोड कर दिया अपने जगा पर तो इस कारण सी आपको रद कर दिया जाता है फिर दिखिए का तीसरी नंबर पॉइंट में दिया है कि अवेदक मुल्यका मूल ऑनलाइन भुगत अब जैसे कि अगर पेमिंट कर भी दिया फिर आप और रासी वसूल लिए इसके चलते भी आपके उमिदवारी क्या कर दी जाती है तो ध्यान पुर्वक भूम बना है अवेदन में गलत सूचना दिया जाना जैसे कि अपने नाम हुआ अपने पिता का नाम हुआ माता जी का भर देते हैं बिहार से बाहर के हैं और बिहार का भर देते हैं तो फिर क्या होगा कि इससे भी उमिदवारी आपके रदगिर दी जाती है और यह सभी कब पता चलता है जब आपका बायमेट्रिक होता है आप दिखिएगा एक तो एक्जाम के समय भी आपको दिखिएगा तो वाले मतलब विए पर इ kole नहीं लेता है या या इस तिक इस Mine या और लेकिन वह कटेगरी डाल दिया तो उससे क्या होगा उसके कारण भी उसके उमिदवारी रत कर दिया और यह कब जाता है यह aciesकश्या डोकमेंट वरिंपःफीकेशं के जमियायानिकी फिस्कल के समय आपको किया जाता है इसकूटणी के समय किया आपन में गलत पाया जाना अवेदन भरते समय सभी सुचना दिये हूं है टेंथ कब किये हैं ट्वल्थ कब किये हैं पापा का नाम अपना नाम मता का नाम घर गाओं डेट बर्त लेकिन डॉक्मेंट फिरिप्रिकेशन समय उसके उलट हो जाए या उससे इतर हो जाए गलत के उमिदवारी आपके रत कर दिया ठीक डिक अवेधन में गलत लिंग भरना मनं लिजिए लिंग भरना मतलब मैमिल के फ्यमेल के में मैल ऐसा तो होता नहीं अक्सर अब देखिएगा तो लेखिए ऐसा हो जाता है तब पर वियरत कर दिया अगंजाम के समय मतलब problem kriaut कर जनुवरी 2022 आपका कटफ आपको है इसी के पहले आपके पास सभी डॉक्मेंट सोना चाहिए जैसे ट्विल्थ पास का अपका होना चाहिए इसे पहले इक बाद ध्यान में रखना होगा और शच्छडी की योगगिता भी उसी आपको कटफ डेट में निर्धारित किया प्रमाणपत्र का सही सरूप में प्रस्तुत और समर्पित ना करना जैसे अरक्षित कोटी के बिवाहित महिला यहां पर क्या है कि अगर कोई अरक्षित कोटी की बिवाहित महिला है अरक्षड के लाब लेती है और उनका साधी हो गया तो अपना पती के नाम से बहुत लोग बनवा कर चला जाता है ऐसा नहीं करना है अरक्षड जो होता है यह जनम से होता है कहने के मतलब कि पिता के नाम से ही बनेगा बिवाहित हो और बिवाहित हो से कोई फरक नहीं परता ठीक तो मही ल हैं अगर डालेंगे तो पीता का नाम डालेंग और पीता के नाम से हैं शट्फिरेक बनवा जाना आप हैं मतलब की BC 1 लेकिन BC 2 में डाल दिए BC 2 हैं लेकिन BC 1 में डाल दिए SC SC में डाल दिए EWA SC में डाल दिए phone EWA से general से गुरखा में डाल दिए तो ऐसे अप दिखिएगा कि पिछले बार भी बहुत से अभ्यारती हैं जो कि बाहर हुए थी इस कारण से ये भी आपको गलती नहीं करना है जिस कटेगरी में हैं पहले पता कर लिजे किस कटेगरी के अंतरगत हम आते हैं और वहीं आपको फॉम अपलाई करना है ठीक अब यहां देखिए आवेद्दो को किसी ऑने यह समय कहा है और समझे इसके लिए साजा के सासाथ आपको उमिदवारी भी रद किया जाता है् आगे की यहां-राप्रिछा के कार में-स लगन कर्मियों कि. किसी भी परकार के परलोभन देना था उन्हें देने का परियास करना माले यह रिटिन एक्जाम हो रहा है उस समय बहुत से लोग क्या करते हैं कि वहीं के अंदर में जो है इन्विलेटर उनसे सेटिंग उटिंग के बारे में यह सब बात करते हैं यह जो भी करते हैं बाहर से या आपको बहुत सा ऐसे कॉल भी आते हैं आप लोग जानते हैं ति यह सब भी अगर इसमें पता चल रहा है कि आपने प्रवलोभन दिया है आपने ऐसा काम किया तो उत्मूंका तो जोब जाएगा ही जाएगा आपको भी साथ में जेल होगा और उमिदवारी रत कर दी जाए लेकिन उसके बाद भी जाने के परियास करते हैं तो यह सब भी आपको समझे कि कदचारी है और ऐसा काम नहीं करना चाहिए नहीं तो अगर उस समय भी आपको उमिदवारी रत कर दी जाती है तो मिलनी यहां पर मैं क्या बता रहा हूं यह बात समझनी कि आप कोसिस कीजिए कि फौं भरते समय कभी भी अपना नाम अपने पिता का नाम अपने माता का नाम अपना कटेगरी अपना डेट और बर बिर्थ जिसद WAYे डिया है उससे पहले आपको पासिंग होना चाहिए जो आपको पासिंग शच्चम पर भावित करता एक फॉल अपने ये निवास द्यान रखिएगा जिस डिक्षिक से आते हैं वह भी ध्यान में रखिएगा और यूपी के हैं कि यूपी के बाहर के हैं मतलब यूपी के बाहर के मतलब बिहार के हैं कि बिहार के बाहर के हैं अगर माल लिजे कि बिहार के हैं तो अगर किसी अरक्षित होगा फॉर्मब भरते समय दो बात और जो मुबाइल नमबर दीजिएगा जो इमेल आईडी दीजिएगा उसे सम्हाल कर आपको रखना होगा ठिक अधारकाण ही नमबर दीजिएगा कभी भी अधारकाण अगर देना हो तो पाशान पत्र में तो ये सब भी आपको ध्यान में रखना होगा मुबाइल नमर email ID समाल कर रखिएगा वो बहुत आगे काम काम आता है तो ये आपको फोर्म भरना होगा काफिज भी आरती बोल लेते कि सरक फोर्म भरते समय कि ऐसे ही आपको होता है और बहुत लोगों को मिदवारी रद हो जाती है प्रोब्लम में पढ़ जाते तो फिर फोन करकर पूछते हैं कि सर क्या कैसे हुआ तो अपने गलती के चलते हुआ ऐसा काम पस जाते हैं ठीक लाश्ट डेट से फले फोर्म भरना है इतमिनान से फोर्म कि अजा रश। जो प्योंगर में यज को में अग्युआ है बचल belong Confinform召्सर है, कि टैके कि में वह जां से होईडिवारी के पीक भीको जाते हैं ख espaço जाते हैं कि बचलते हैं, कि अचलते हैं कि आनके वहारी के वीटने हैं थे वहारी को मिए नहरी जाठीपिता हैजर, कि लु